Hello friends, welcome back to my channel जिसका नाम है ऑनेस्ट बाय sameer। तो फ्रेंड्स, आज हम बात करने वाले हैं कूलर के पानी में बदबू क्यों आती है। जी हाँ, जब भी आप कूलर चलाते हो तो बहुत से लोगों की ये शिकायत होती है कि भाई हम कूलर चलाते हो तो उसकी हवा के साथ में ना एक बदबू आती है, स्मेल आती है। वो ऐसी स्मेल होती है जैसे कि कोई मछली की स्मेल आ रही हो, मछली मर गई हो, इस इस तरह की कुछ स्मेल आने लगती है। तो ये स्मेल क्यों आती है, इस बारे में आज हम बात करेंगे एक एक करके कि इसके क्या क्या रीज़न होते हैं स्मेल आने के और इस स्मेल को ख़त्म कैसे करें, इस बारे में भी आज हम बात करने वाले हैं कि ये स्मेल दूर कैसे की जाए आपके कूलर से। तो चलिए शुरू करते हैं वीडियो। वीडियो तो सबसे पहले हम बात करते हैं स्मेल आती क्यों है। देखिए, जब भी आप कोई कूलर लेके आते हो और आपको ज़रूरत है, मान के चलिए 25 लीटर टैंक की, और आप ले आए हो 50 लीटर का टैंक, तो होता क्या है, जितना आपने पानी रखा है ना कूलर में, तो वो पानी यूज़ नहीं हो पा रहा है एक दिन में, जिसकी वजह से वो पानी जो है ना पुराना हो जाता है और उसमें स्मेल आने के चांसेस बढ़ जाते हैं, कीड़े पड़ जाते हैं, कुछ कूड़ा जमा हो जाता है। तो उसमें क्या होता है कि वही जो पानी बचा हुआ होता है ना, आप उसको चेंज तो कर नहीं रहे हो, मच्छर पड़ रहे हैं उसमें, तो जाहिर सी बात है जब वो पानी पुराना हो जाता है, रेगुलर आप चेंज नहीं कर रहे हो, तो वही पानी जो है बदबू देने लगता है। सेकेंड जो रीज़न होता है वो ये होता है कि आपके कूलर में जो घास लगी है ना, वो घास सड़ चुकी है। जी हाँ, आप एक सीज़न चलाते हो फिर दूसरे सीज़न भी कोई घास चेंज नहीं करते हो, तो उस उस कंडीशन में क्या होता है, जब घास ज़्यादा पुरानी हो जाती है ना तो उसके ऊपर गंदगी जमा हो जाती है, कुछ मिट्टी के पार्टिकल जमा हो जाते हैं और पूरे ही कूलर में घास लगी होती है। ये आपको सभी को पता है, चाहे वो हनी कम पैड हो चाहे घास हो, तो वो पूरे कूलर में लगे होते हैं। तो जब भी आप कोई पानी चलाते हो तो उसमें गंदगी जो होती है वो एब्जॉर्ब कर लेता है, या मिट्टी होती है वो रुक जाती है, खारा पानी होता है वो रुक जाता है हनी कम पैड पे या घास पे, तो वो पुराने हो जाते हैं। पुराने होने के साथ साथ पानी पूरी तरह से फ्लो हो नहीं पाता है और उसमें जो है कीचड़ टाइप का जम जाता है और गंदगी टाइप की जम जाती है, जो कि बदबू में कन्वर्ट हो जाती है। तो जब भी आप इसको चलाते हो, जैसे ही वो पानी से गीला होता है फिर आप कूलर चलाते हो तो हवा जो आती है ना, वहीं से ही तो होके आ रही है। हनीकम पैड में जो भी पानी एब्जॉर्ब हुआ है उसी से ही तो ठंडी हवा आपको फेंक रहा है, तो वही हवा आपको जब फेंकता है तो उसके साथ में आपको स्मेल आने लगती है। तो ये एक रीज़न होता है आपके कूलर में बदबू आने का। अब बात करते हैं इसको दूर कैसे किया जाए। देखिए, दूर करने के कई सारे तरीके हैं। आप पहला तरीका ये होता है कि आप रेगुलर इस पानी को साफ़ करिए, जिससे कि ना मच्छर होंगे ना गंदगी होगी, तो भी ये पानी बदबू जो है बहुत काफ़ी हद तक दूर हो जाएगी। दूसरा जो उपाय है वो ये है कि इसके जो हनीकम पैड है ना, आपको लग रहा है कि ये बहुत ज़्यादा गंदे हो चुके हैं, इसमें नमक जम चुका है, मतलब इसमें मिट्टी जम चुकी है बहुत ज़्यादा, या हनीकम पैड या घास में बहुत ज़्यादा डस्ट पकड़ ली है, तो उस कंडीशन में आपको हनीकम पैड या घास जो भी आपने कूलर में लगाए हुए हैं उनको चेंज कर दीजिए, आपके जो कूलर में है वो बदबू दूर हो जाएगी। तो फ्रेंड्स, तीसरा जो उपाय है ना वो ये है कि जब भी आप कपड़े रखते हो अलमारी के अंदर में, तो आपने देखा होगा कि आपके घर पे एक गोली होती है जिसको नेफ्थलीन की गोली बोलते हैं, जिसको कपूर गोली भी बोलते हैं, कुछ लोग इसको फिनाइल गोली भी बोलते हैं। अगर आप ये गोली कूलर में रख दोगे, उसके हनीकम पैड पे एक एक दो दो गोली रख दोगे ना, तो आपके कूलर में से स्मेल पूरी तरह से गायब हो जाएगी और आपको एक परसेंट भी बदबू नहीं आएगी। तो आप ये करके ज़रूर देखिएगा, जिससे कि आपको फ़ायदा मिलेगा और आपके कूलर में से स्मेल गायब होने वाली है। जी हाँ, बहुत ही सस्ती टेबलेट आती है, कहीं से भी लोगे तो दस रुपये का, पंद्रह रुपये का पैकेट आता है और ये पैकेट आपके बहुत काम आने वाला है। कपड़ों में भी आप रखते हो और कूलर के टंकी में रख दीजिए, उसके हनीकम पैड पे रख दीजिए, तो ये पूरी तरह से बदबू को गायब कर देगा। और इसकी खास बात ये होती है कि ये पानी में इतनी जल्दी घुलती नहीं है। जी हाँ, जब भी आप इसको रखोगे ना कूलर के हनीकम पैड पे तीनों चारों तरफ एक एक गोली, तो ये इतनी जल्दी घुलती नहीं है, ये काफ़ी टाइम तक चलती है। और आप फ्रेंड्स इस वीडियो से आपको पता चल गया होगा कि, कि आपके कूलर में अगर बदबू आ रही है तो वो किस रीज़न से आ रही है और आप इस बदबू को कैसे दूर कर सकते हैं। तो I hope कि आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर वीडियो अच्छा लगा है तो चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। Thank you so much video देखने के लिए धन्यवाद।